Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि airtel के 4G SIM को अगर आप 5G में कन्वर्ट करना चाहो, एक्टिवेट करना चाहो 5G में, तो किस तरीके से आप कर सकते हो। पूरी इन्फॉर्मेशन इस नए वीडियो में हम आपको देने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो इसके लिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर ऐप को ओपन कर लेना है और प्ले स्टोर ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको जिस सिम को आपको 5G में एक्टिवेट करना है उस सिम का नेम यहाँ पर लिखकर आपको सर्च कर लेना है उसके ऐप को। जैसा कि मान लीजिए मैं airtel thanks app को इस तरीके से डाउनलोड कर लिया हूँ, आप भी इस तरीके से डाउनलोड कर लीजिएगा। Then आपको ओपन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ओपन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, इसमें आपको अपने मोबाइल नंबर को डाल के यहाँ पर लॉगिन हो जाइएगा। Then उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको कोई परमिशन अलाउ मांगता है, इस तरीके से अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाता होगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है 5G plus claim unlimited data 5G data, इस तरीके से देखने को मिलता होगा। इसी एरो के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। एरो के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक नया इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। थोड़ी देर लोडिंग ले सकता है इस तरीके से, तो थोड़ी देर आपको वेट कर लेना है। और then उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाता होगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर नीचे आपको एक क्लेम नाउ का ऑप्शन आता है, इसी क्लेम नाउ के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लेम नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर रिक्वेस्ट पेंडिंग इस तरीके से लिखेगा, तो यहाँ पर आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है। वेट करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको चेक your 5G radiations का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका 5G internet activate हो जाएगा, यानी कि 5G unlimited data यहाँ पर एक्टिवेट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर चेकिंग इस तरीके से लिखेगा, चेकिंग फॉर, उसके बाद यहाँ पर आपका 5G internet इस तरीके से जब आ जाता है, ग्रेट न्यूज इस तरीके से you are 5G ready. तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है एक्सप्लोर airtel 5G plus, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर दोबारा से उस तरीके से होगा। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है और वेट करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ से आपको बैक हो जाना है। और बैक होने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर रिक्वेस्ट सक्सेसफुली हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका unlimited 5G data activate हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा एक्टिवेट हो चुका है। अब आपको यहाँ से बैक हो जाना है। और बैक होने के बाद फ्रेंड्स, एक काम और करिएगा कि अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। और फ़ोन की सेटिंग को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सिम कार्ड एंड नेटवर्क का ऑप्शन देखने को मिलता होगा, इसी पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अपने airtel के सिम पर इस तरीके से क्लिक कर लेना है। Then उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक प्रीफेड नेटवर्क टाइप का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका इस तरीके से 2G, 3G, 4G auto पर होगा। तो यहाँ पर अगर आपका 5G पर इस तरीके से क्लिक होगा तब तो ठीक है, अगर नहीं है तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। Then आपको ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। Then उसके बाद फ्रेंड्स, एक काम और करिएगा कि यहाँ पर चूजिंग नेटवर्क का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसी पर आपको क्लिक कर देना। और इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है ऑटोमेटिकली सेलेक्ट नेटवर्क का। अगर ये ऑफ होगा आपका तो इसे इस तरीके से ऑन कर दीजिएगा। ऑन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ से आपको बैक हो जाना है।
बैक होने के बाद फ्रेंड्स एक काम और कर सकते हैं कि यहाँ से थोड़ा सा एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है एक्सेस पॉइंट नेम्स का, इस पर आपको क्लिक कर लेना। और इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा रीसेट टू डिफॉल्ट का, इस पर आपको क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपके एपीएन से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम रहेगी, बग रहेगा, वो ठीक हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से आपको बैक हो जाना है। और बैक होने के बाद फ्रेंड्स लास्ट एक काम कर सकते हैं कि एक अपने नोटिफिकेशन को कुछ इस तरीके से स्लाइड कीजिएगा। Then उसके बाद यहाँ पर आपको एक एरोप्लेन मोड देखने को मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस तरीके से क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको थोड़ी देर बाद अपने फ्लाइट मोड से हटा देना अपने फ़ोन को। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका 5G unlimited data work करने लगेगा। यानी कि अगर आपके 5G unlimited data work नहीं करता होगा तो इस तरीके से आपका 5G unlimited data यहाँ पर चलने लगेगा और यहाँ पर एक्टिवेट भी हो जाएगा आपके airtel के सिम के अंदर। तो फ्रेंड्स ये रही छोटी सी जानकारी। अगर आपको जानकारी थोड़ा सा भी हेल्पफुल और अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।